दोस्तों नमश्कार एक आदमी का चलान काटा जाता है 500 रुपे का बिना हेलमेट का बदले में उसने अपने 9600 साथियों की तनख्वा दिलवाने में काम्याब हो जाता है सुनके जरा अजीब लगड़ा होगा आपको उसने जो किया है वो सही किया या गलत किया इसका फैसला आपकी जीए इस घटना को आप किस रूप में लेते हैं ये मैं आप पे जोड़ता हूँ स्री निवास फिरोजाबाद में पस्चिमांचल विद्युत बितर निगम लिमिन्टेट में वो कॉंट्रेक्ट पे काम करता है चार-चार महिने तक उसको तनख्वा नहीं मिलती है और जब तनख्वा मिलती है तो एक महिने की तनख्वा मिलती है वो भी चार महिने बाद सिर्फ एक महिने की तनख्वा उसके जिम में पैसे नहीं होते वो फिरोजाबाद में कहीं जा रहा था इलेक्ट्रीसियन है ठेके पे है वस्यमांचल विद्धूत निगम लिमिटेड में और पुलीस उसको रोक लेती है उसका चलान काट दिया जाता है वो चलान देने से मना कर देता है उसके पास पैसे नहीं होते है पुलीस ने अपना काम किया क्योंकि उसने हलमेट नहीं पैला था स्रीनिवास उस थाने में पहुचता है जिस थाने के SI ने उसकी चलान काटी थी हलमेट की वज़ा से और उस थाने की वो बिजली काट देता है शोरगुल मसता है बाद में जो डिस्कॉम है वहां की वो सामने आती है 17 करोर रुपे रिलीज करती है जिसके तहत वो अपने 9600 साथियों की तनख़ा दिल्वाने में काम्याब होता है जिनको 4 मेने से तनख़ा नहीं मिली थी लेकिन एक मेने की ही सैलरी दी गई है अब ये घटना बहुत ही इसको जिस रूप में आप लेना चाहें ले सकते हैं ये मैं आप पे छोड़ता हूँ फिर कहता हूँ वहीं पे उसके साथियों का कहना है कि स्री निवास ने जो किया वो ठीक किया अब मुद्दे की बात यहां पे यह है कि जिस थाने की उसने जाके बिजली काटी यानि कि जिस थाने की एसाई ने उसकी चरान काटी थी और उसी थाने की बिजली जाके उसने काटी है उस थाने के उपर तक्रीबन छे लाख रुपे का बिजली बिल बकाया है 2016 से और वहाँ के डिरेक्टर का कहना है यानि कि बिजुत निगम जो वहाँ पे है उनका कहना है कि बिजली इसलिए काटा गया क्योंकि उन्होंने पैसा बकाया नहीं दिया था इसके बाद स्री निवास पे डिपार्टमेंटल इंक्वारी बिठा दी गई कि इसने चलान क्यों नहीं भड़ा इंटर्नल इंक्वारी बिठाई गई है लेकिन उसके जो साथ ही है वो उसके पक्ष में आये हैं कि वो बिल्कुल ठीक किया क्योंकि अगर 4-4 महिने 5-5 महिने तंखार नहीं मिलेगा और 5-4 महिने बाद जो तंखार मिलती है वो भी एक महिने की दी जाती है तो अपने बच्चों को खिलाने के लिए पैसा नहीं है अपने पडिवार को पालने के लिए पैसा नहीं है तो स्री निवास ने जो किया वो ठीक किया अब यहां पे सवाल यह है वहां के लोगों का कहना है, वहां के employee का कहना है कि जब आप 4-5-5 महीना तन्खवा नहीं देंगे तो आखिर आदमी जिंदा कैसे रहेगा, कहां से चलान भड़ेगा स्री निवास बिना helmet का था, पुलिस ने चलान काटा, वो अपनी जगा सही थी लेकिन वही जो जहां से पैसे आते हैं बिजली बिल के मैं सरकारी डिपार्टमेंट की बात करूँ, जिनके ओपर थाने की बात करना हूँ जिनके ओपर 6-7 लाग रुबे बगाया था 2016 से तो पैसा आगी नहीं रहा, उनका कहना है करमचारियों का जो कंजूमर्स हैं उनके पैसे क्यों नहीं ये लेते हैं यानि कि उनके ओपर दवाव बनाना चाहिए कि वो पैसा भी अपना टाइम से दे यहां पर एक चीज और बताना जरूरी है कि महरास्टरा में आपने सुना होगा कि किस तरह से मंत्रियों कि यहां पानी के बिल बाकी थे अलाखो लाखो रूपे सब कि यहां बाकी थे उनको कोई पूछने वाला नहीं है क्योंकि हमारे यहां आप आके और दरवाजे पर दस्तक देना तो बड़ा आसान है लेकिन इनके यहां जाएगा कौन तो पूरा मामला यह है कि स्री निवास का चलान काटा गया स्री निवास ने जाके उस थाने की लाइट कार दी जिस थाने के साय ने उसका चलान काटा था फिर विद्युत वितरन जो निगम जो वहां की है वो आई सारे लोगों की तनखा पे किया हलाकि एक महिने का तनखाद दिया है तो स्री निवास ने जो किया और उसके इसकी वज़ा से उसके 9600 लोगों की सैलरी देनी पड़ी क्योंकि शोर गुल हुआ तो स्री निवास ने जो किया वो सही किया या गलत किया ये फैसला तो आप कीजिए लेकिन अगर किसी आदमी को 4-4 महिने 5-5 महिने सैलरी नहीं दिया जाएगा तो वो फिर अपने बच्चों को कहां से खिलाएगा और एक चीज इमानदारी से बताईएगा कि आज के दोर में जब आप घर से निकलते हैं 20-25,000 रुपे के कहीं जॉब करते हैं तो घर से जब बाइक से निकलते हैं तो टंकी का ढखकन खोल के उसके अंदर जाकते हैं कि आज तो चल जाएगा ना ये हकीकत है एक आम आदमी की हकीकत है या नहीं है ये जरा जरब बताईएगा जरूर तो स्री निवास ने जो किया उसके उस करने की वज़र से 9,600 लोगों की तंखा कम से कम मिल गई 4 महीने की तंखा 5-5 महीने की तंखा बाकी थी जिसमें से एक महीने की तंखा दी गई है 5-5 महीने 4-4 महीने तंखा नहीं मिलती है तो आखिर जो स्री निवास ने किया वो सही किया या गलत किया इसका फैसला आपके दूने है शुक्रिया दोस्तो